नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है वशी करन्ट स्पेशलिस्ट में आज मैं आपको बताने जा रही हूं कि अगर आपने रुमाल में ये चीजें बान दी तो आपका प्रेमी आपके इशारों पर नाचने लग जाएगा और जिन्दगी भर के लिए वो आपका गुलाम बन जिससे आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमी का को हमेशा हमेशा के लिए अपने वश्मे कर सकते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है एक रुमाल लेना है जो की आपका इस्तमाल किया हुआ होना चाहिए अगर आप लोग रुमाल इस्तमाल नहीं करते हैं तो आपको क्या क तो भी रुमाल का इस्तमाल करेंगे और अगर कोई महिला इसे कर रही है इस उपाय को तो उन्हें भी रुमाल का ही इस्तमाल करना है बस वो जेंट्स रुमाल की जगे फीमेल हैंकी इस्तमाल कर सकते हैं तो इस तरह से पूरवदिशा में मुख करके बैठ जाएए अपने सामन कि कोई गलती ना करें इस उपाय को करने के लिए आपको उनका एक फोटो चाहिए होगा जो तीन साल से जादा पुराना नहीं होना चाहिए उसके बाद आपको थोड़े से चावल लेने होंगे उसे अपने सामने रख लीजिए और उसके बाद रुमाल पर आपको एक यंत्र बनाना है दोस्तों जो भी उपाय हमारे चैनल पर आपको बताय जाते हैं वो शास्त्र तंत्र शास्त्र के हिसाब से बताय जाते हैं तो अगर आप कोई भी तंत्र विद्या कर रहे हैं तो उसमें आपको मंत्र बोलना बहुत जरूरी है क्योंकि तंत्र और मंत्र जब एक सा या फिर इसे आप दुबारा देख सकते हैं जिससे की आपको पूरी तरह से ये समझ में आए तो आप एक pen से सबसे पहले तो इस पर एक इस तरह से यंत्र बना लीजे इसमें आपको उपर की तरफ ऐसे बनाने हैं छे हिस्से बनाने हैं तीन उपर बनाने है और तीन आपको नीचे की तरफ बनाने है अब हर एक खांचे के अंदर आपको लिख देना है हरीम और दोस्तों बीच में आपको लिखना है ओम हरीम क्रीम वश्यम स्वाह इस तरह से आपको लिख देना है ओम हरीम क्रीम वश्यम स्वाह आपको किसी का कोई नाम नहीं बोलना है मंतर का जब आप मंतर लिख चुके होंगे उसके बाद आपने जो फोटो लिया है जो कि मैंने आपको बताया कि आपको असली फोटो लेना है और तीन साल से दादा पुराना नहीं होना चाहिए उसे फोटो को आपको इस यंत्र के बीच ओ बीच ऐसे रख देना है और इसके बाद फिर से आपको मंतर का उचारन करना होगा आपको बोलना होगा ओम, घृम, क्रीम, वश्यम, स्वाह और जितनी बार आप मंतर बोलेंगे इस फोटो के उपर आपको चावल का दाना रखना है याद रखें जब भी आप चावल का दाना रख रहे होंगे तो आपको पहली उंगली का इस्तमाल नहीं करना है आपको इस तरह से ये तीन उंगलियां जो हम हवन के समय इस्तमाल करते हैं इन उंगलियों का इस्तमाल करते हुए चावल को उठाना है तो इस उंगली से आप इस जिन्दगी में कुछ चाही होता है तो हमें मेहनत करनी पड़ती है आपको भी पूरी शद्धा के साथ इस उपाय में इस मंत्र को 108 बार बोलना पड़ेगा तब ही ये अपना असर दिखाता है तो हर बार बोलते हुए आपको इसमें एक एक दाना रखते जाना है और 108 बार फोटो को आप इस सरीकी से मोड दीजे और किसी यंतर के बीच में रखे रखे आपको रुमाल को इस तरह से लपेट देना है जिससे की यंतर के अंदर ही वो फोटो रहे और फोटो के अंदर वो चावल के दाने रहेंगे अब आपको एक बार गाठ लगानी है इसमें रुम सम्हाल को इस तरह से घुमा के एक गांट लगा देनी है और इसे आपको ऐसे रखना है दोस्तों सम्हाल कर रखना है कि किसी और की हाथ में यह ना पड़े रात के समय आपको इसे अपनी अलमारी में रख देना है रात भर यह आपकी अलमारी में होना चाहिए आपको इसे अप कि टोड़ उसके बाद आपको घर वापस आ जाना है, हाथ मूह दो लेना है, कपड़े बदल लेने हैं, . एक बात का ध्यान रखिएगा कि इसे आपको इस तरह से छुपा के रख ना pagar कि कि आपको इसके बाद और कोई भी विदी करने की जरुत निये सिर्फ ये एक विदी हमेशा हमेशा के लिए आपके लिए कारगर हो जाएगी तो दोस्तों आप इस विदी को कीजिए एक बात का ध्यान रखिएगा हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में बहुत सारे लोग अपना नमबर दिखाई दे रहा होगा उस नमबर पर कॉल करके आप उमसे बात कर सकते हैं तो दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में